दोस्तों, कई बार होता क्या है कि आप लोग नाभि को सुबह में सेट कराते हैं, शाम को हट जाती है। आईबीएस के ज़्यादातर पेशेंट के साथ ये कहानी होती है। जब आपको पता चलता है कि आपकी नाभि खिसकी है तो सबसे पहले क्या करेंगे कि आप पहले पेन पॉइंट चेक कर लेंगे, क्योंकि देखिए जब तक आपके नाभि के आसपास के एरिया में अगर चुभन है, कहीं दर्द होता है, तब तक, जब तक दर्द रहेगा तब तक आपकी नाभि अपनी जगह पर आएगी नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले चेक कर लेंगे कि आंतों में जब तक सूजन है तब तक आपकी नाभि आने वाली नहीं है। तो फिर सूजन को कैसे चेक करना है वो देख लीजिए। ये नाभि है, नाभि के लेफ्ट साइड में यहाँ पर आप जब इस तरह से दबाएंगे तो अंदर से आपको चुभन होगी, तो भी समझ जाओ कि आपके आंतों में सूजन है। दूसरा, नाभि के ऊपर एक इंच के ऊपर यहाँ पे अगर दबाएंगे तो अंदर से आपको चुभन होगा, दर्द होगा, तो भी समझ जाओ कि आपकी छोटी आंत में सूजन है। दूसरा, नाभि के अगर तीन अंगुल ऊपर यहाँ पे हम प्रेस करेंगे तो आपके पेट के अंदर अगर अल्सर है या छाले पड़े हैं, आपको गैस्ट्राइटिस है, तो भी ये आपको समझ जाना है कि पेट के अंदर सूजन है, अल्सर है। तो जब तक ये सब हम लोग थेरेपी देख के ये पेन पॉइंट्स को ठीक नहीं करते हैं तब तक नाभि आती नहीं है और आईबीएस भी ठीक नहीं होता है, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो नाभि है इसके लेफ्ट साइड में अगर आपको ज़्यादा चुभन होता है दबाने पर, क्योंकि ज़्यादातर आईबीएस के पेशेंट्स को लेफ्ट साइड में दर्द रहता ही है, तो ऐसे लोगों को म्यूकस बहुत आता है, यानी कि जो भी आप टॉयलेट करेंगे वो बिल्कुल चिकना चिकना आपको निकलेगा, ठीक है। तो उस अगर ज़्यादा चिकनाहट आपके आंतों से निकल रहा है तो वो भविष्य में क्या होगा कि इन्फ्लामेशन यानी सूजन को और ज़्यादा बढ़ाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको हम लोग जो करते हैं वो थेरेपी करके ये सारे पेन पॉइंट्स को कवर करते हैं। जैसे जैसे यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता जाता है, आपका जो आईबीएस वो ठीक होता चला जाता है और नाभि भी अपनी जगह पर आना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस होता है। तो इसीलिए आपका जो नाभि है सुबह में आप सेट करके आ जाते हैं, लेकिन शाम को हट जाती है। दूस-, दूसरे दिन भी आप उस वैद्य के पास, उस दाई माता के पास पहुंच जाते हैं कि देखिए ये वापस खिसक गई। लेकिन आईबीएस के पेशेंट्स को घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप थेरेपी लेंगे, आपका ये पेन पॉइंट्स निकलेगा और आपकी नाभि भी सेट हो जाएगी, ठीक है दोस्त, धन्यवाद।